Welcome friends, Learn Tantra channel में आप लोगों का फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज हम लोग डिस्कस करेंगे Assam state rural livelihood mission का recruitment निकला है 734 पोस्ट का, तो उसका एग्जाम पैटर्न क्या होने वाला है एंड लास्ट ईयर का एग्जाम पैटर्न क्या था, उसका Syllabus Structure क्या था, आज हम लोग इस वीडियो में पूरा जानेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने का पहले मैं आप लोगों को एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर फर्स्ट टाइम मेरे वीडियोस देख रहे हैं चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, क्योंकि मैं daily general knowledge and current affairs का updated information, Assam TET related information, जितना भी अपकमिंग एपीडीसीएल एग्जाम हो, कोई भी स्टेट गवर्नमेंट का कोई भी एग्जाम हो, एसएससी जीडी एग्जाम हो, उसके लिए जो भी जनरल नॉलेज करंट अफेयर्स का जो भी वीडियोस चाहिए, जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए आप लोग को मेरे चैनल में मिल जाएगा। तो आप लोग मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, ठीक है गाइस। तो आज हम लोग जानेंगे जो ASLRM का जो डिटेल Syllabus है उस Syllabus के बारे में। तो चलिए वीडियो देख लेते हैं। तो गाइस, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, असम राज्यिक ग्राम्य जीविका अभियान ASRLM recruitment 2022 and 734 vacancy है, ठीक है गाइस। और Syllabus Structure जो होगा आज हम लोग जानेंगे। तो गाइस, जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं आप लोग, the syllabus is based on the previous year exam pattern. तो लास्ट ईयर का जो एग्जाम पैटर्न हुआ था उसका Syllabus को ऊपर बेस करके मैंने इस Syllabus जो ड्रॉ किया है, ठीक है गाइस। तो इस Syllabus के ऊपर बेस करके आप लोग आप लोगों का स्टडी शुरू कर सकेंगे, ठीक है गाइस। तो चलिए देख लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग देख पाएंगे नेम ऑफ द पोस्ट। तो यहाँ पे मैं किस लिए name of the post mention किया हूँ, अब मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ। First of all project manager, then project executive, project assistant, project manager, district functional expert, block management, district account management, chief operating officer, then district MIS manager and block coordinator, block accountant, block MIS executive and young professional vacancy. तो यहाँ में जो मैं Syllabus Structure जो ड्रॉ किया हूँ वो मेनली बेस्ड है for the exam of block coordinator, block accountant, block MIS executive, young professional, ठीक है गाइस। एंड ये जो तीन पोस्ट है इसमें ही सबसे ज़्यादा वैकेंसीज है। तो गाइस आप लोग ये जो तीन पोस्ट है इसके लिए प्रिपरेशन कर सकेंगे, ठीक है गाइस। तो नेक्स्ट है starting date of online application 18 November 2022 from 10 AM, ठीक है गाइस। आप लोग 18 नवंबर से अप्लाई कर सकेंगे। And last date of online submission of application that is 8 December. काफ़ी लंबा टाइम है, आप लोग आराम से अप्लाई कीजिए क्योंकि आप लोगों को एक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी आप लोगों को चाहिए, ठीक है गाइस। क्योंकि चलिए अब ये देख लेते हैं जो Syllabus Structure है। तो Syllabus Structure क्या होगा, मैं यहाँ पे जो टॉपिक लास्ट ईयर का एग्जाम में आया था एंड कितना मार्क्स कवर किया था उसका बारे में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। So first of all topic है जीके एंड करंट अफेयर्स। तो जीके एंड करंट अफेयर्स से लास्ट ईयर में 40 मार्क्स आया था, ओके गाइस, और जो Syllabus था वो क्या क्या था देख लीजिए, हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटी। ठीक है guys, history, geography and polity से आसाम का भी एंड इंडिया का भी। हिस्ट्री, जियोग्राफी एंड पॉलिटी आप लोगों का Assam as well as India, ये दोनों देखना पड़ेगा। ठीक है गाइस, नेक्स्ट आएगा नंबर टू में है जीके रिलेटेड टू पीएनआरडी। तो पीएनआरडी से related, panchayat and rural development से रिलेटेड जितना भी सारा जीके है जो कि अपकमिंग डेज में मैं चैनल में शेयर करूंगा, इसलिए आप लोगों को बोला है कि आप लोग चैनल के साथ जुड़े रहिए, इसको सब्सक्राइब करके आप लोगों को एज फार एज पॉसिबल मैं हेल्प करने का ट्राई करूंगा। ठीक है guys, number three Panchayat Raj committee. तो पंचायत राज से रिलेटेड क्या क्या कमेटी था, ठीक है गाइस, उसका ऊपर क्वेश्चन आएगा। Then number four Ashok Mehta committee on Panchayat Raj. ठीक है गाइस, कोई भी आप लोगों को बोल के नहीं देगा गाइस, जितना भी यूट्यूब में वीडियो है कहीं पे भी बोल के नहीं देगा कि एग्जाम में क्या आने वाला है, सिर्फ ऐसा बोल देगा कि जीके करंट अफेयर्स। बट मेरा वीडियो में मैं आप लोगों को as far as possible help करने का ट्राई करता हूँ एंड जस्ट आप लोगों का सपोर्ट मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप लोग मुझे भी सपोर्ट करेंगे वीडियो को लाइक एंड शेयर करके। ठीक है गाइस, तो अशोक मेहता कमेटी का ऊपर क्वेश्चन रहेगा। Okay guys, hundred percent sure. Number five है Assam and Indian current affairs. ठीक है गाइस, तो Assam and Indian current affairs की वीडियोस के लिए आप लोग चैनल को फॉलो कीजिए। ठीक है गाइस, आप लोगों को एज फार एज पॉसिबल मैं हेल्प करूंगा। तो ये तो रहा जीके एंड करंट अफेयर्स का 40 मार्क्स का Syllabus. अगर आप लोग इस टॉपिक के ऊपर देखेंगे, प्रिपेयर करेंगे तो आप लोगों का 100% अच्छा मार्क्स आने वाला है। नेक्स्ट आएगा टू, that is English. तो इंग्लिश से 15 मार्क का क्वेश्चन आता है, इंग्लिश से 15 मार्क का क्वेश्चन आता है। तो देखिए इंग्लिश में basic, preposition, tense, vocabulary, synonym, antonym, idiom phrases, one word substitution, active and passive voice, direct and indirect narration and fill in the blanks. ठीक है गाइस, और इस वीडियो का जो pdf है आप लोगों को मेरे telegram चैनल में मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर सकेंगे। ठीक है गाइस, नहीं तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट है डोमेन। तो डोमेन से क्या क्या पढ़ना पड़ेगा and what is the meaning of domain. Domain means panchayat and rural development का जो वर्क है, कैसा टाइप का वर्क रहता है, क्या क्या काम रहता है और कैसा कैसा इसको मेंटेन करना पड़ता है, उसका रिलेटेड गवर्नमेंट का क्या क्या पॉलिसीज था पंचायत एंड रूरल डेवलपमेंट का आसाम गवर्नमेंट का। ठीक है गाइस, आसाम गवर्नमेंट का क्या क्या पॉलिसीज था उसका ऊपर क्वेश्चन। एंड गाइस, डोमेन्स का रिलेटेड क्वेश्चन आंसर जानने के लिए आप लोग पंचायत एंड रूरल डेवलपमेंट का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको अच्छा से आप लोगों को स्टडी करना पड़ेगा, उसका हिस्ट्री देखना पड़ेगा, क्या क्या प्रोजेक्ट है, पॉलिसीज है, सब देखना पड़ेगा, ठीक है, क्या क्या आसनी लिया गया है आसाम गवर्नमेंट का तरफ से। तो आप लोग को एज ए होल जो पीएनआरडी का जो, जो ऑफिशियल वेबसाइट है एंड जो अब स्टेट रूरल लाइवलीहुड का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको आप लोग को अच्छा से स्टडी करना पड़ेगा, उसका ही आप लोगों का डोमेन रिलेटेड क्वेश्चन आएगा। तो डोमेन में देखिए guys, question related to Panchayat Raj of Assam, ठीक है गाइस, तो पंचायत राज ऑफ आसाम से क्या क्या क्वेश्चन है वो आएगा। Then national rural livelihood mission, rural livelihood का नेशनल लेवल का भी एक मतलब वेबसाइट है, उसको भी आप लोग को अच्छा से देखना पड़ेगा। देन है ASLRM, Assam state rural livelihood mission का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उससे भी क्वेश्चन आएगा। Then various project of Assam government, तो आसाम गवर्नमेंट का वेरियस प्रोजेक्ट का ऊपर क्वेश्चन आएगा, ठीक है गाइस। तो this is the domain and domain से 20 मार्क्स का क्वेश्चन आता है। गाइस ये जो Syllabus है प्रीवियस ईयर का जो एग्जाम पैटर्न है उसका ऊपर बेस करके मैंने बनाया है, ड्रॉ किया है। आप लोग इसका ऊपर बेस करके प्रिपरेशन कर सकेंगे, आप लोगों का काफ़ी हेल्पफुल होगा। लास्ट है मैथमेटिक्स एंड रीजनिंग। तो मैथमेटिक्स एंड रीजनिंग से basic maths and reasoning for competitive exam, जो रीजनिंग एंड मैथ्स रहता है basic ratio proportion, time and work, then speed, distance, ठीक है गाइस। उसका बाद रेशियो जितना भी बेसिक रहता है, देन रीजनिंग से जितना भी इजी इजी रीजनिंग रहता है, ठीक है गाइस, उसका बाद आप लोग वो लोग देख सकते हैं, आप लोगों का हेल्प होगा। और मैथ्स एंड रीजनिंग से टोटल 25 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, तो टोटल 100 मार्क्स का एग्जाम होगा, ठीक है गाइस, 100 मार्क का ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम होगा। तो गाइस ये तो था Syllabus ASLRM का एग्ज़ाम। अपकमिंग डेज में इसका आप लोगों को इसका नोटिफिकेशन मिलेगा और जो ऑफिशियल वेबसाइट में इसका जो Syllabus है वो भी आ जाएगा। और एक बात, अगर आप लोग कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, वो ASLRM में हो, पीएनआरडी हो, नहीं तो एपीडीसीएल का एग्ज़ाम हो, एसएससी जीडी हो, आप लोग मेरी जो Facebook पेज है जिसका नाम है Assam TET 2023 and government 1 lakh job preparation group, इसको ज्वाइन कर सकेंगे। इस ग्रुप में daily general knowledge, current affairs, MCQs update होते रहता है। साथ ही साथ आप लोग मेरे टेलीग्राम पेज को भी ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे भी जीके करंट अफेयर्स आप लोगों को मिलता रहेगा, ठीक है गाइस। तो वीडियो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल में फर्स्ट टाइम मेरी वीडियोस देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। एज फार एज पॉसिबल मैं आप लोगों का हेल्प के लिए वीडियो बनाता हूँ, चैनल में शेयर करता हूँ। Thank you guys.